नमस्कार, आप देख रहे हैं NN Sports और मैं हूं आपके साथ karun कुमार और हमारे साथ मौजूद हैं पूर्व क्रिकेटर maninder singh। और मनिंदर जी से आज हम चर्चा करेंगे महेंद्र सिंह धोनी की, जिनके बारे में कहा जाता है माही है तो कुछ भी मुमकिन है। मनिंदर जी, दिल्ली कैपिटल के साथ मुकाबला किस तरह से महेंद्र सिंह धोनी की परफॉर्मेंस को देखते हैं? ऐसा लगता है कि खुद ही उन्होंने दिल्ली को हराने के बारे में सोच रखा था।
देखिए, बहुत स्ट्रीट स्मार्ट क्रिकेटर है, हम ये सभी जानते हैं, और कितना उनका दिमाग तेज़ चलता है। उनको पता था इस मैच की इंपॉर्टेंस कितनी है, क्योंकि बीमार थे पिछले दो तीन दिन से, उसके बावजूद ये मैच खेलने उतरे, क्योंकि पता था कि ये मैच जीते तो टॉप टू में पहुंचेंगे, और अगर टॉप टू में पहुंचते हैं तो जो क्वालिफायर खेलने का मौका मिलेगा, जिसकी वजह से जो जीत कर वो फाइनल में पहुंच सकते हैं, वो इसी मैदान पर खेलने का उनको मौका मिलेगा, जहां पर कि वो जो कि उनका होम ग्राउंड है, जिस पिच को बेहतरीन तरीके से जानते हैं और अपनी टीम को भी जानते हैं कि कितना बेहतर इक्विप्ड है इस मैदान के ऊपर खेलने की। और सबसे बढ़िया बात यह है कि उनकी टीम का कॉन्फिडेंस कितना हाई लग रहा था। जब दो मैचेस इस पूरे आईपीएल 12 में नहीं खेले, उनकी टीम की बॉडी लैंग्वेज ही अलग सी लग रही थी। ऐसा लग ही नहीं रहा था कि ये वही टीम है जो धोनी के अंडर खेलती है। सो धोनी के आने से टीम में फ़र्क तो बहुत पड़ता है, इसमें तो कोई शक की बात नहीं है, क्योंकि अगर आप सुरेश रैना की बात करें, उनको एक लाइसेंस दिया हुआ है, जाके अटैक करें, वो खुलकर अटैक करते हैं जब धोनी होते हैं, क्योंकि पीछे एक क्वेश्चन होता है। वो बात अलग है कि जब वो कैप्टन बनते हैं, जब धोनी नहीं खेलते, उन्हें गियर बदलनी चाहिए, लेकिन वो वैसा नहीं कर पाते हैं। लेकिन ये सब एडवांटेज इस टीम को मिलता है धोनी के होने से।
हम्म, बिल्कुल। और विकेट कीपिंग की अगर बात कर लें, जिस तरह से स्टंपिंग करते हैं, कोई दूसरा जो विकेट कीपर है वैसा नहीं कर पाता, या रनिंग जो है बिटवीन द विकेट्स वो देखा जाए तो उनसे तेज ऐसा लगता है कि कोई दौड़ ही नहीं पाता। इसके अलावा जिस बल्लेबाजी की बात होती थी कि अब वो कुछ स्लो से हो गए, एक बार फिर से वो दिखा रहे हैं कि वो कितने विस्फोटक हो सकते हैं।
देखिए, जहां तक बैटिंग का सवाल है, वो तो इस साल के शुरू से ही उन्होंने दिखा दिया। जब पहला दौरा किया था ऑस्ट्रेलिया का, जब वहां पर वनडे सीरीज खेली थी, जिस तरह से वो बैटिंग कर रहे थे उससे पता चल रहा था अपनी बैटिंग के ऊपर उन्होंने कितनी मेहनत की है, क्योंकि एक अपनी रेपुटेशन का भी सवाल होता है, एक अपनी ईगो भी होती है, और एक खिलाड़ी को अपने से जो उम्मीदें होती हैं उस पर अगर खरा ना उतर रहा हो तो फिर वो मेहनत करना शुरू करता है अगर उसे खेलना हो। इससे पता चलता है कि कितने पैशनेट हैं अपने खेल के लिए। और दूसरी एक चीज़ धोनी की खास बात क्या है, देखिए टेक्निकली साउंड नहीं है, ये सभी एक्सपर्ट्स कह चुके हैं, चाहे वो उनकी बैटिंग हो चाहे वो उनकी विकेट कीपिंग हो, लेकिन उनकी बॉल सेंस कितनी बढ़िया है, बॉल उनके हाथ से चिटकती नहीं है, खास तौर से जब स्टंपिंग्स करनी हो या जब कैचेज आते हैं उनके पास, क्योंकि उन, उनके इतने लंबे करियर में मैं उनको बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट देने वाला हूँ। दो या तीन बार मैंने उनको कैचेस ड्रॉप करते हुए देखा है, दो या तीन बार मैंने उनको स्टंपिंग्स छोड़ते हुए देखा है, जो कि किसी भी विकेट कीपर के लिए बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है, क्योंकि आप अलग अलग कंडीशंस में अलग अलग तरह की पिचेस के ऊपर आप विकेट कीपिंग कर रहे हैं और वहां पर बॉल आपके हाथ से चिटके ना, जब आप टेक्निकली उतने साउंड नहीं है, ये बहुत बड़ी बात।
बिल्कुल, उनसे सीखने के लिए बहुत कुछ है, युवाओं को बहुत गौर से देखना चाहिए। और ऑलराउंडर के तौर पर जडेजा की जो बात होती है वो काफ़ी समय के बाद इस तरह की भूमिका में दिखाई पड़े, क्या कहेंगे आप?
देखिए, धोनी ने उनको निश्चित रूप से मोटिवेट किया हुआ है, कॉन्फिडेंस दिया हुआ है और वो कॉन्फिडेंस मैदान के ऊपर दिखा था, क्योंकि बैट से वो हर बार रन्स नहीं बनाते थे जिस तरह से उन्होंने कल के मैच में बैटिंग की थी। बेहतरीन बैटिंग का मुजाहरा किया और वो जो बेस बना हुआ था उसको उन्होंने फ़ायदा उठाया और उस वजह से इतना बड़ा स्कोर भी खड़ा हो गया जिस जिस तरह की हिट्स उन्होंने लगाई जडेजा ने। जहाँ तक बॉलिंग का सवाल है, इस तरह की पिच के ऊपर वो बड़े घातक साबित होते हैं जहाँ पर कि थोड़ी सी उनको मदद मिल जाए, लेकिन अगर बैटिंग से भी ऐसे रन बनाने लग गए तो world cup में जाने से पहले बहुत कॉन्फिडेंस के साथ वो जाएंगे और इंडियन टीम मैनेजमेंट को भी बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस रहेगा जडेजा में।
बिल्कुल, और इस तरह से महेंद्र सिंह धोनी जो है वो दूसरों में भी हौसला भर देते हैं, ये कहा जा सकता है। तमाम अपडेट्स के लिए आप लगातार देखते रहिए NN Sports.